हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? technoshiksha आज आपके लिए लाया है आपकी class 12 history का चैप्टर नंबर 9 और इसका ये लास्ट पार्ट यानी पार्ट नंबर 5। मैंने कहा चैप्टर का नाम है kings and chronicles the Mughal courts, शासक और इतिवृत्त मुगल दरबार। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर आप अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाइए और उसके पास का बेल आइकन दबाना ना भूलें। शुरू करते हैं आज का चैप्टर। मैंने कहा इसमें सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ सेंचुरी तक का इतिहास बताया गया है। गुल-, मुगल वंश के बारे में हम पढ़ रहे हैं। मैंने कहा था मुगल वंश जिसका संस्थापक है बाबर। इसके चार पार्ट कर चुके हैं। पहले पार्ट में हमने किया था मुगल शासक और उनके साम्राज्य के बारे में, इतिवृत्तों के बारे में, पांडुलिपियों के बारे में। सेकंड पार्ट में हमने पढ़ा था रंगीन चित्र, अकबरनामा और बादशाहनामा के बारे में, आदर्श राज्य, सुलह कुल, इन सब के बारे में। तीसरे पार्ट में हमने पढ़ा था राजधानियां कहाँ कहाँ शिफ्ट की गई उन सब के बारे में, मुगल दरबारों के बारे में और जो पदवियां दी जाती थी उनके बारे में। चौथे पार्ट में हम पढ़े थे शाही परिवारों के बारे में, शाही नौकरशाही और शाही नौकरशाही में होने वाली भर्तियां, उनके पद और सूचना साम्राज्य में किस तरह फैलती थी, इन सब के बारे में हमने लास्ट पार्ट में पढ़ा था। आज पढ़ेंगे हम केंद्र से परे प्रांतीय प्रशासन, जो प्रांतों में शासन होता था उनके बारे में, सीमाओं के पार के बारे में हम जानेंगे, सफाविद, कांधार, ऑटोमन साम्राज्य, मुगलों में जो जैसुइट धर्म प्रचारक आए मुगल दरबार में उनके बारे में, और फिर हम पढ़ेंगे औपचारिक धर्म पर प्रश्न करना। तो हम शुरू करते हैं केंद्र से परे प्रांतीय शासन। कहता है केंद्र में स्थापित कार्यों के विभाजनों को, जैसे केंद्र में कार्यों का विभाजन होता था वैसे ही प्रांतों में भी दोहराया गया था। प्रांत यानी सूबा, जैसे आप केंद्र से छोटा अब राज्य को समझते हैं वैसे ही प्रांत समझ सकते हैं। कहते हैं यहाँ भी केंद्र के मंत्रियों की तरह ही अधीनस्थ कौन होते थे उनके सबऑर्डिनेट? दीवान, बख्शी और सदर। और जो प्रांतीय प्रशासन का प्रमुख था वो होता था गवर्नर यानी सूबेदार। तो प्रांतीय प्रशासनों का जो हेड है उसे कहते थे सूबेदार। सूबेदार जो है सीधा बादशाह को रिपोर्ट प्रस्तुत करता था। और जो मैंने कहा सूबा है ये कई सरकारों में बटा हुआ था, तो सूबे की छोटी इकाई हो गई सरकार। ठीक है, मैंने कहा केंद्र के बाद प्रांत और प्रांत का बटा हुआ था सरकारों में। और इन इलाकों में फौजदारों को विशाल घुड़सवार फौज और तोपचियों के साथ रखा जाता था। यहाँ फौज रहती थी और तोपची रहते थे।
कहता है परगना, ये उपजिला कहलाता है परगना। कहता है परगना स्तर पर स्थानीय प्रशासन की देखरेख कौन करते थे? इसके लिए तीन अर्धवंशानुगत अधिकारियों द्वारा किया जाता था ये काम। कौन से तीन अधिकारी हैं? कहता है कानूनगो, चौधरी और काजी। कानूनगो कौन है? कहता है जो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स को संभाल के रखने वाला, यानी जो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स को रखने वाला, राजस्व आलेख का रखवाला कहलाता था कानूनगो। चौधरी किसे कहते थे? जो रिवेन्यू कलेक्शन करता था उसका इंचार्ज, यानी राजस्व संग्रह का प्रभारी यानी हेड। और काजी जो न्याय वगैरह का काम देखता था, न्यायाधीश, उसे हम कह सकते हैं काजी। कहता है शासन के प्रत्येक विभाग के पास लिपिकों का एक बड़ा सहायक समूह, लिपिकों की एक संख्या, क्लर्कों की एक संख्या होती थी, जैसे अकाउंटेंट्स, ऑडिटर्स, मैसेंजर्स और कहता है अदर फंक्शनरीज। ये टेक्निकली क्वालिफाइड होते थे सारे के सारे लोग। और हर तरफ फारसी ही शासन की भाषा बना दी गई थी, तो शासन की मुख्य भाषा बन गई थी फारसी। पर जो ग्राम लेखा के लिए स्थानीय लैंग्वेज का प्रयोग भी करते थे, गांव में जो अकाउंट्स वगैरह के लिए, जो वहाँ के छोटे मोटे अकाउंट्स हैं, तो मैंने कहा लोकल लेवल पर लोकल लैंग्वेजेस का भी प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट टॉपिक है इसमें सीमाओं के परे। इतिवृत्त लेखकों ने मुगल बादशाहों द्वारा जो पदवियां ली है बताया है, जैसे मैंने कहा शहंशाह, क्या मतलब हुआ? राजाओं का राजा। जहांगीर, जहांगीर मतलब जहां यानी विश्व पर कब्जा करने वाला। और शाहजहां मतलब किंग ऑफ द वर्ल्ड यानी विश्व का राजा, शाहजहां पूरे जहां का शाह। अब हम आते हैं इसमें टॉपिक है सफाविद्स एंड कांधार। सफाविद्स ये ईरान की तरफ के राजा हुआ करते थे। कहता है भारतीय उपमहाद्वीप में आने को इच्छुक सभी विजेताओं को उत्तर भारत तक पहुंचने के लिए हिंदू कुश पर्वत को पार करना होता था। तो भारत जिसने भी आना है उन सभी राजाओं को हिंदू कुश पर्वतमाला को पार करके भारत आना होता था नॉर्थ इंडिया पहुंचने के लिए। तो इसलिए मुगल नीति रहती थी कि जो सामरिक महत्व की जो चौकियां हैं जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाती हैं वो है काबुल और कांधार, यहाँ पर नियंत्रण रखा जा सके। ठीक है, तो क्या कहता है हिंदू कुश, ये आप देख सकते हैं इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। हिंदू कुश पर्वतमाला ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में स्थित है। ओके, ठीक है, हाँ जी, आप यहाँ भी देख सकते हैं, आपको इसमें इंडिया भी दिखाई दे रहा है, ओके, पाकिस्तान दिखाई दे रहा है सारा एरिया, और ये सारा एरिया अफगानिस्तान का है। तो कहता है ये है आपकी हिंदू कुश माउंटेन रेंज। ठीक है, तो हिंदू कुश पर्वतमाला मैंने कहा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच, तो यहाँ से पार करके आना होता था जिसको भी भारत में आना है, नॉर्थ इंडिया आने के लिए।
तो कंधार सफाविदों और मुगलों के बीच झगड़े की जड़ था। ये कंधार ही झगड़े की जड़ था, सफाविद और मुगलों दोनों ही इसके ऊपर अधिकार चाहते थे। कहता शुरू में तो हुमायूं के अधिकार में था, ठीक है, फिर बाद में उनके पास चला गया और 1595 में अकबर ने इसको दोबारा जीत लिया। तो 1595 में अकबर ने, ठीक है, जो आपका कंधार है वर्तमान में ये अफगानिस्तान में है ना, तो ये इसको अकबर ने पुनः जीत लिया। 1613 में, 1613 में जहांगीर ने शाह अब्बास के दरबार में कांधार को मुगल अधिकार में रहने देने की वकालत करने के लिए एक दूत भेजा। ठीक है, जहांगीर ने शाह अब्बास के दरबार में एक दूत भेजा कि ये कंधार है, इसे मुगलों के अधिकार में ही रहने दिया जाए। तो इसके लिए 1613 में भेजा उन्होंने एक दूत, पर यह अपने उद्देश्य में सफल नहीं हो सका। यहाँ पे एक जहांगीर का स्वप्न आपको दिखाया गया है, इसका एक चित्र समझेंगे। कहता है जहांगीर का स्वप्न। इस लघु चित्र के अभिलेख से पता चला है कि जहांगीर ने हाल ही में, तो इस अभिलेख से, इस लेख से क्या पता चल रहा है कि जहांगीर ने एक स्वप्न देखा और उसके स्वप्न को चित्र के रूप में बनाया अबुल हसन ने। तो अबुल हसन ने चित्र बनाया है जिसमें जहांगीर और शाह अब्बास गले मिलते हुए दिखाए गए हैं। शाह अब्बास मैंने कहा सफाविद, ठीक है, यानी ईरान के सफाविद वंश के राजा। तो ये इसमें दिखाया गया है। कहता है वे काल्पनिक चित्र है क्योंकि ये जीवन में मिले नहीं थे, पर ये अबुल हसन ने अपने कल्पना से बनाया हुआ है। ओके, तो आप इसको देख सकते हैं। कहता है 1622 को शीत ऋतु में एक पारसी सेना ने कांधार पर डेरा डाल दिया। तो पारसी सेना ने कंधार पर डेरा डाला और मुगल रक्षक जो सेना थी उस तरह उस समय वो पूरी तरह तैयार नहीं थी, जिस कारण वो पराजित हुई और उसे किला और नगर किसको सौंपना पड़ा? सफाविदों को। तो इस तरह सफाविदों के पास चला गया कांधार। ओके, सफाविद राजवंश आप देख सकते हैं ईरान का सबसे महत्वपूर्ण सत्तारूढ़ राजवंशों में से एक था। अक्सर आधुनिक ईरानी इतिहास की शुरुआत माना जाता है। ठीक है, सफाविद, आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ेंगे, सफाविद को भी जान जाएंगे। कथा ऑटोमन साम्राज्य। तो ऑटोमन साम्राज्य के बारे में अब है, इसमें तीर्थ यात्रा और व्यापार उनकी बातें ये करता है। ऑटोमन साम्राज्य आप देख सकते हैं, ये ऑटोमन साम्राज्य का नक्शा। ये ऑटोमन साम्राज्य जो आज वर्तमान का तुर्क कहलाता है, कुछ हिस्सा अरब का भी, कुछ हिस्सा यूरोप का, बाकी का भी। ठीक है, ये उस समय का ऑटोमन साम्राज्य। देखिए आज जो फेमस मुस्लिम तीर्थ स्थल मक्का, मदीना, ये भी ऑटोमन साम्राज्य के पार्ट थे। ओके, इराक का ये बगदाद, जेरूसलम इजराइल का, ये सीरिया का दमस्कस, ये देखिए कायरो इजिप्ट, तो ये सारा भी आपका इसका था।
ठीक है, तो हम देखते हैं द ऑटोमन एम्पायर, वर्तमान का तुर्की और अरब का क्षेत्र। कहता है ऑटोमन एम्पायर, इसका नाम उस्मानी साम्राज्य या तुर्क साम्राज्य, एक ही नाम है, ऑटोमन, उस्मानी या तुर्क साम्राज्य। कहता है ऑटोमन साम्राज्य के साथ मुगलों ने अपने संबंध इस प्रकार से बनाए। मुगलों ने ऑटोमन के साथ अपने संबंध ऐसे बनाए कि उनको तीर्थ यात्रा और व्यापार, इन दोनों कामों में सुविधा रहे, यहाँ इनका आना जाना बिल्कुल इजीली रहे, इसके लिए इन्होंने इनके साथ संबंध अच्छे बना के रखे। ऑटोमन क्षेत्र की तरफ क्योंकि मक्का और मदीना जैसे इंपॉर्टेंट तीर्थ स्थल थे, तो यहाँ सभी पूरी दुनिया से मुस्लिम जाते थे, तो यहाँ के मुस्लिम भी वहाँ जा पाए, इसलिए मुगलों ने इनके साथ संबंध अपने अच्छे बना के रखे। मक्का और मदीना सऊदी अरब में स्थित है वर्तमान में, आप जानते हैं मक्का और मदीना, ये आप देख सकते हैं सऊदी अरब में वर्तमान में। तो ये मुस्लिमों के प्रमुख तीर्थ स्थल। हाँ जी, मैंने कहा इस क्षेत्र के साथ अपने संबंधों में मुगल बादशाह आमतौर पर धर्म और वाणिज्य के मुद्दे, क्योंकि ये एरिया मैंने कहा व्यापार के लिए भी काफ़ी फेमस हो रहा था और धर्म के लिए, तीर्थ के लिए भी यहाँ पर काफ़ी लोग जाते थे। तो यहाँ पर मुगल बादशाह अपने संबंध इस तरह बनाते थे कि इनको धर्म और व्यापार दोनों में ही काफ़ी सहायता मिले। कहता है लाल सागर, आपने देखा यहीं पर रेड सी भी है, आपने जब भी नक्शा देखा था तो यहाँ पर जो लाल सागर है ये रहा आपका रेड सी, दिखाई दिया आपको, शाबाश। मक्का और मदीना अरब के बिल्कुल पास में ही रेड सी आपको नजर आएगा। हाँ जी, ये आपका रेड सी, ऊपर मध्य सागर यानी मेडिटेरियन सी, यहीं पर वर्तमान में रेड सी और मेडिटेरियन सी के बीच में स्वेज नहर बनाई गई है। तो यहीं पर भूमध्य सागर और लाल सागर के बीच में कौन सा है? स्वेज नहर, जो बाद में बनाई गई है। तो ये आपका मैंने कहा रेड सी। तो मैंने कहा रेड सी में आपका अदन और मोखा, ठीक है, यहाँ के जो प्रमुख पोर्ट हैं, यहाँ से बहुमूल्य वस्तुओं का निर्यात यानी एक्सपोर्ट किया जाता था। इसको मोटिवेट करते थे मुगल बादशाह। ओके, और इनसे जो इनकम हो रही है उन्हीं इनकम से उस इलाके के जो धर्म स्थल हैं, उन इलाकों में जो उनके तीर्थ हैं वहाँ पर और उनके फ़कीरों को बांट दिया जाता था जितनी इनकम होती थी। ठीक है, तो यहाँ से होने वाली आय वहीं के तीर्थ स्थल में बांटी जा रही है। पर हालांकि कहता है जब औरंगजेब को पता चला कि जो अरब हम पैसा भेज रहे हैं इस धन का हो रहा है दुरुपयोग, तो उसने क्या किया, उसने इसका समर्थन किया कि इसको भारत में ही वितरित कर दो, क्यों वहां भेजें। तो यहाँ पर औरंगजेब का एक स्टेटमेंट है, ये कहता है ये भारत यानी भारत ये भी वैसा ही ईश्वर का घर है जैसा कि मक्का, तो हम अपने पैसे को यहीं पे अपने धार्मिक कामों में लगाएं वो ज़्यादा अच्छा है। तो उन्होंने कहा was as much house of God as Mecca.
अगला टॉपिक इसमें आता है जो मुगल दरबार में जेसुइट धर्म प्रचारक। जेसुइट मैंने कहा जीसस से जुड़ा हुआ शब्द है जेसुइट, यानी कि क्रिश्चियनिटी को जो बढ़ावा दे रहे थे, जो क्रिश्चियन धर्म को बढ़ा रहे थे, उनके जो प्रचारक। कहता मुगल दरबार के यूरोपीय विवरणों में जेसुइट वृत्तांत जो है सबसे पुराने वृत्तांत है। तो जेसुइट के जो विवरण है वो सबसे पुराने विवरण मिलते हैं। पंद्रहवीं शताब्दी के अंत तक भारत को खोजा गया था। कब हुई थी भारत की खोज? 1498। और किसने की थी? पुर्तगाली व्यापारी वास्को द गामा। तो वास्को द गामा ने 1498 में जब इंडिया को खोजा, मैंने कहा इंडिया कोई गायब नहीं था, इंडिया था, पर इंडिया का रूट खोजा गया यूरोप के, आज यूरोप के द्वारा। तो यूरोप से इंडिया के लिए जो रूट खोजा था, कहता है 1498 में पुर्तगाली वास्को द गामा। तो पुर्तगाली राजा भी कहता है सोसाइटी ऑफ जीसस, इसी को जीसुइट कहता है, सोसाइटी ऑफ जीसस, जो जीसस की सोसाइटी बनाई है। कहता है इनके धर्म प्रचारकों की मदद से ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार में रुचि रखते थे। तो इनका मेन काम था पुर्तगाली राजा, इसलिए इनको मोटिवेट करते थे व्यापारियों को कि व्यापार भी आप करिए और साथ में हमारे धर्म प्रचार का काम भी आप करिए। आपको ये मैप दिखाई दे रहा है, इसमें आप देख सकते हैं कैसे यहाँ से इंडिया का रूट खोजा गया था 1498 में। ये देखिए, Lisbon is the capital of Portugal. ये यहाँ से बिल्कुल यहाँ पे अटलांटिक ओशियन होते हुए पूरा ये अफ्रीका को नीचे से पार करते हुए फिर यहाँ से या पहुँचे इंडिया। ये रूट खोजा गया था वास्को द गामा के द्वारा। ठीक है, आगे देखें वास्को द गामा, ये आपको दिखाई दे रहा है साहसी यात्री, कई महीनों सालों की यात्राएं समुद्र में किया करते थे। ठीक है, बड़ी दुर्गम यात्राएं। हाँ जी, देखिए एक इसमें आर्टिकल आपको दिया हुआ है, कह रहा है बादशाह तक सुलभ पहुंच। पहले जेसुइट शिष्टमंडल का एक सदस्य मॉन्सेरेट अपने अनुभव का एक विवरण लिख रहा है। उससे किससे? अकबर से जो भेंट करने की इच्छा रखने वाले लोगों के लिए उसके पहुंच कितनी सुलभ है इसके बारे में अतिशयोक्ति करना बहुत कठिन है। कहता है लगभग प्रत्येक दिन वह अवसर निकालता है कि कोई भी एक आम आदमी राजा से मिल पाए। ठीक है, कोई एक उसको ऐसा उच्च कुलीन व्यक्ति मिल जाए जो उसको राजा से उसकी भेंट करा पाए। तो कहता है ये कोशिश करता रहा। तो ये बता रहा है कि बादशाह तक कितनी पहुंच मुश्किल काम है। ठीक है, हाँ जी, कहता है अकबर, अकबर के बारे में कहता है अकबर जो है ईसाई धर्म को जानने को बहुत उत्सुक था। अकबर का इंटरेस्ट था ईसाइयत को समझने में कि क्या है इसमें। उसने जो जेसुइट पादरी हैं उनको आमंत्रित करने के लिए, इनवाइट करने के लिए अपना एक जो दल है वो भेजा गोवा। और पहला जेसुइट शिष्टमंडल आया 1580 में मुगल दरबार में फतेहपुर सीकरी में, और लगभग दो साल तक वो रहा फतेहपुर सीकरी में अकबर के पास। और अकबर से उन्होंने ईसाई धर्म के बारे में काफ़ी बातें करी। अकबर इनके जो सद्गुण है इनके विषय में उलमा से वाद विवाद करता था और उलमाओं से इनका काफ़ी विवाद भी हुआ। उलमाओं ने इनका विरोध भी किया क्योंकि उनको लगता था कि अकबर का झुकाव है क्रिश्चियनिटी की तरफ। और लाहौर के मुगल दरबार में दो और शिष्टमंडल 1591 और 1595 में दो और शिष्टमंडल भेजे गए थे जेसुइट के द्वारा। कब? 1591 और 1595 में। उस समय दरबार कहाँ था? लाहौर। मैंने कहा राजधानी शिफ्ट हो गई थी, पहले आगरा, फतेहपुर सीकरी, फिर लाहौर, है ना। हाँ जी। कहता है सार्वजनिक सभाओं में जेसुइट लोग अकबर के काफी नजदीक स्थान दिया गया था। मैंने कहा था बादशाह के जो जितना नजदीक बैठेगा इसका मतलब उसका स्थान उतना करीब बादशाह के। तो कहता है और ये जो बादशाह है उसके बच्चों को भी शिक्षा देते थे और फुर्सत के समय में वे बादशाह के साथ अक्सर बातें किया करते थे, उनके साथ समय व्यतीत किया करते थे। तो औपचारिक धर्म पर प्रश्न उठाना, ये इसका लास्ट टॉपिक आज का है, क्वेश्चनिंग फॉर्मल रिलीजन। तो हम इस पे देखते हैं। कहता है जो जेसुइट शिष्टमंडल के सदस्य हैं उनके प्रति अकबर ने काफ़ी हाई रेस्पेक्ट शो किया, उच्च आदर प्रदर्शित किया। इससे वो जो जेसुइट थे वो बड़े प्रभावित हुए कि बादशाह हमें इतनी इज्जत, इतना सम्मान दे रहा है। ईसाई धर्म सिद्धांतों में बादशाह की स्पष्ट दिलचस्पी, ईसाइयों में बादशाह की दिलचस्पी को देख के उनको लग रहा था कि बादशाह अब धर्म परिवर्तन करवा के मानेगा, तो इसलिए उन्होंने काफ़ी इंटरेस्ट दिखाया कि किसी तरह बादशाह, मेन काम क्या था इन शिष्टमंडल का, ईसाइयत को बढ़ावा देना। तो ये बादशाह को सीधा इसी के मायने समझाने में लगे थे। ये देखिए आपको एक ये चित्र दिखाई दे रहा है आपकी बुक का, चित्र 9.7। कहता है दरबार में धार्मिक वाद विवाद, इसमें एक पादरी है रुडोल्फ एक्वाविया। कहता है ये पहले जेसुइट मंडल के नेता थे और इनका नाम चित्र के ऊपरी भाग में भी लिखा गया है, ठीक है। हाँ जी। कहता है धार्मिक ज्ञान के लिए अकबर की तलाश। अकबर धार्मिक ज्ञान में लगा रहता था। अकबर अनपढ़ बादशाह था, पर अकबर विद्वानों का सम्मान देता था, उनकी संगत में रहता था और उनसे काफ़ी कुछ चीज़ें सीखता था। तो कहता है अकबर की तलाश फतेहपुर सीकरी के इबादत खाना। फतेहपुर सीकरी में अकबर ने बनवाया था इबादत खाना। इबादत खाना मतलब यहाँ पर सभी धर्मों के लोग, कहता है विद्वान मुसलमान, हिंदू, जैन, पारसी, ईसाई, इन सभी के बीच इंटरफेथ डिबेट्स, अंतरधर्मीय वाद विवाद होता था, ठीक है। यहाँ पर सभी सकारात्मकता के साथ एक दूसरे के साथ धर्मों का वाद विवाद करते थे। कहता है अकबर के धार्मिक विचार। अकबर के धार्मिक विचार कहता है विभिन्न धर्मों और संप्रदायों के विद्वानों से प्रश्न पूछना। अकबर जो अपने विचार है सभी धर्मों संप्रदायों के विद्वानों से प्रश्न पूछना, उनके सिद्धांतों को समझना और उनकी जानकारी को इकट्ठा करना, इन सबसे मैच्योर हुए किसके? अकबर के विचार। ये है अकबर के विचार जो मैच्योर होने का कारण, सभी धर्मों के विचारों को सुनना, उनसे प्रश्न करना और उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करना।
कहता धीरे धीरे वह, वह मतलब अकबर, धर्मों को समझने के रूढ़िवादी तरीकों से दूर प्रकाश और सूर्य पर केंद्रित दैवीय उपासना के स्वकल्पित, जो उसने अपनी कल्पना की थी, विभिन्न दर्शन ग्राही की ओर, की ओर बढ़ा। अब उन्होंने ईसाइयत के अलावा उन्होंने जब सभी धर्मों से अच्छी अच्छी बातें देखी और एक प्रकाश और सूर्य पर केंद्रित, ठीक है, कहता है लाइट एंड सन, इस पर जो बेस्ड दैवीय उपासना है इसका स्वकल्पित एक दर्शन उन्होंने डेवलप किया। ठीक है, अकबर और अबुल फजल ने इस प्रकाश के दर्शन का सृजन किया, फिलॉसफी ऑफ लाइट ये उन्होंने बताया। इसमें दैवीय रूप से प्रेरित व्यक्ति का, जो दैवीय रूप यानी कि जो कहता है हमारा डिवाइनली इंस्पायर्ड इंडिविजुअल, उसका सर्वोच्च प्रभुत्व। अब जिस जो दैवीय रूप से प्रेरित व्यक्ति होगा तो उसके शत्रुओं पर भी उसका नियंत्रण होगा, लोगों पर भी उसका प्रभुत्व सबसे ज़्यादा होगा। तो ये कहता है दैवीय रूप से प्रेरित व्यक्ति का अपने लोगों पर सर्वोच्च प्रभुत्व और अपने शत्रुओं पर पूर्ण नियंत्रण होता है। ठीक है, ये था आपका आज का टॉपिक। इसमें कुछ टाइमलाइंस दी गई हैं, आप इनको भी एक बार अच्छे से देखें। इनमें आपको बताया गया है 1530 में जैसे बाबर के संस्मरण जो है इनको पांडुलिपियों में बनाया, ये सारी चीज़ें इसमें बताई हैं। ठीक है, 1587 के लगभग में कहता है गुलबदन बेगम ने कौन सी किताब बताई थी मैंने, हुमायूं नामा। ठीक है, हुमायूं नामा में बताया था ना मैंने आपको, हुमायूं नामा में मुगलों की घरेलू दुनिया का वर्णन है। वेरी गुड। 1589 में देखो बाबर के संस्मरणों को बाबर नामा के रूप से फारसी में अनुवाद, बाबर नामा का फारसी में अनुवाद करवाया 1589 में। और फिर बताता है अबुल फजल ने अकबरनामा पर काम कब किया, 1589 से 1602 तक। और जहांगीर ने जहांगीर नामा नाम से अपना संस्मरण लिखवाया 1605 से 1622। और लाहौरी पढ़ा था हमने, बादशाहनामा के राइटर, इन्होंने पहले दो जिल्द लिखे थे 1639 से 1647। मोहम्मद वारिस पढ़ा था हमने 1650 के लगभग में, जहांगीर के शासन के तीसरे दशक के इतिवृत्त लेखन की शुरुआत वारिस ने कंप्लीट किया था बाद में। गुड। तो कहता है मोहम्मद काजिम द्वारा औरंगजेब के शासन के पहले 10 वर्षों के इतिहास को आलमगीर नामा के नाम से संकलन। तो आलमगीर नामा के राइटर कौन है? मोहम्मद काजिम। ध्यान से समझे। हुमायूं नामा कौन है? गुलबदन बेगम। अकबर नामा कौन है? अबुल फजल। और जहांगीर नामा कौन है? ये जहांगीर ने अपनी आत्मकथा लिखी है, यानी कि आत्मकथा यानी कि जो स्वयं लिखी। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही। मैं फिर कहूँगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, और आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे नया चैप्टर लेकर। ओके दोस्तों, टाटा, बाय बाय।